नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का पुनः एक बार फिर से स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज का टॉपिक है कि जल के कठोरता के प्रकार, यानी जो हमारे हार्ड वाटर होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, वही आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ना है कि types of hardness of water. ठीक है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जल कठोर होते क्यों हैं और जल कितने प्रकार के होते हैं, कौन से जल हम लोग पी सकते हैं, कौन सी नहीं पी सकते हैं, क्यों किसी जल को पी सकते हैं और क्यों नहीं पी सकते, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। ठीक है, हम लोग पढ़ रहे हैं हाइड्रोजन। हाइड्रोजन में आपको मैं हाइड्रोजन के गुण, फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी, ये सब मैं आपको बता दिया हूँ। उससे रिलेटेड आपको बहुत सारे जो वीडियो हैं, जो भी वीडियो उससे रिलेटेड वीडियो के एंड में प्लेलिस्ट आएगा, उससे आप लोग जाकर देख सकते हैं, अदरवाइज मेरे चैनल पर भी जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो वो सब की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ। फिलहाल हम लोग को पढ़ना है कि जल के कठोरता के प्रकार, मतलब कितने प्रकार के जल कठोर होते हैं। तो इसमें दो पढ़ना है आपको, अस्थायी कठोरता यानी Temporary hardness, मतलब कुछ समय के लिए ये हार्डनेस आई हो। तो देखिए क्या बोलता है कि जब जल की कठोरता कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट की उपस्थिति के कारण होती है तब उसे अस्थायी कठोरता कहते हैं। इस जल को सिर्फ उबाल देने से ही अस्थायी कठोरता दूर हो जाती है। ठीक है, जब जल की कठोरता कैल्शियम मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की उपस्थिति के कारण होती है तब उसे हम लोग बोलते हैं अस्थायी। ठीक है, यानी कुछ समय के लिए ये कठोर है। ठीक है, और ऐसे कठोरता को हम लोग जब हम लोग उबाल देते हैं तो यह अस्थायी कठोरता दूर हो जाता है, फिर हम लोग उसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए अस्थायी कठोरता यानी कि Permanent hardness, मतलब कभी खत्म ही ना हो। तो ये क्या बोलता है कि जब जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट लवणों के घुला रहने पर जल में अस्थायी कठोरता आ जाती है। ठीक है, तो क्या बोलता है कि जब जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम क्लोराइड ये जो लवण है वो सब घुले रहेंगे तो जल में अस्थायी कठोरता यानी कि Permanent hardness आ जाती है। ठीक है, अब अस्थायी कठोरता जो है, अस्थायी यानी कि Temporary, उसको दूर करने की विधियां क्या है वो देख लीजिए। उसके बाद अस्थायी कठोरता को देखेंगे। तो देखिए जल को उबालकर, यानी जब हम लोग जल को उबालेंगे तो उसमें कठोरता कैसे दूर होती है, तो जल को उबाल देने से उसमें उपस्थित C H C O two और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट अपघटित होकर कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट में परिवर्तित होकर अवक्षेपित हो जाता है, जिससे जल मृदु जल बन जाता है, यानी कि पीने के लायक बन जाता है। ठीक है, एक बार मैं और आपको लोगों को बता दे रहा हूँ कि जो जल होता है उसमें उसको हम लोग गर्म करते हैं। गर्म करने पर जो है कि इसमें उपस्थित जो होता है कैल्शियम बाइकार्बोनेट और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट जो अपघटित होकर सी ए सी ओ थ्री और M G C O three में परिवर्तित होकर अवक्षेपित हो जाता है, जिससे यह जल मृदु यानी कि पीने के लायक बन जाता है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं क्लार्क की विधि। तो देखिए क्या होता है इस विधि में कि इस विधि में कली चूना को जल में मिला दिया जाता है। कली चूना क्या होता है? सी ए ओ, ठीक है, उसको क्या करते हैं हम लोग कि जल में मिला देते हैं। ठीक है, अब जल में मिलाने पर जल में उपस्थित C H C A H C O three यानी कि कैल्शियम बाइकार्बोनेट और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, चूना जल के साथ अभिक्रिया करके क्रमशः कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट बनाते हैं, जिन्हें छानकर हटा दिया जाता है। ठीक है, अब जब हमारा कैल्शियम और मैग्नीशियम निकल गया तो ये इसका कठोरता दूर हो गया। ठीक है, तो ये हमारा हो गया अस्थायी कठोरता दूर करने की विधि। ठीक है, तो देखिए क्या बोलता है कि इसमें हम लोग जब कली चूना को जल में मिलाते हैं, कली चूना क्या हमारा होता है सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड। ठीक है, जब इसको हम लोग जल में मिलाते हैं एच टू ओ, ठीक है, तो बनता है सी ए ओ एच टू, यानी कि ये हमारा है चूना जल, चूना जल। ठीक है, यही बोल रहा है कि इस विधि में कली चूना को जल में मिला दिया जाता है। तो मैंने कल कली चूना को जल में मिला दिया, ठीक है, तो ये बन गया चूना जल। ठीक है, तो ये बोला है कि जल में उपस्थित कैल्शियम बाइकार्बोनेट और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट चूना जल के साथ अभिक्रिया करके, मतलब कैल्शियम बाइकार्बोनेट और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट इस चूना जल के साथ अभिक्रिया करेगा और कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट बनाकर अलग हो जाएगा, जिससे ये इसको हम लोग छानकर हटा देंगे। ठीक है, तो अब चूना जल की अभिक्रिया यानी कि सी ए ओ एच टू, इसकी अभिक्रिया जब हम लोग कराते हैं C A H C O three का ट्वाइस, ठीक है, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट से, तो ये हमारा बन जाता है two C S C O three, जो कि नीचे बैठ जाता है। क्यों बैठ जाता है? क्योंकि ये होता है हमारा plus two H two O, ठीक है, जब ये अभिक्रिया करता है चूना जल कैल्शियम बाइकार्बोनेट से तो C H C O three बनता है और ये अवक्षेप होता है, जिसके कारण ये अवक्षेप जो होता है ये इसमें बैठ जाता है, जिसको छान कर अलग कर लेंगे तो बच जाएगा हमारा जल जो है कि इसमें चूंकि कैल्शियम निकल गया तो ये इसकी कठोरता दूर हो गई। ठीक है, अब नीचे देखते हैं, वो तो था अस्थायी कठोरता दूर करने के लिए जो बहुत ही सिंपल था, लेकिन इसमें क्या बोलता है कि जल की अस्थायी यानी कि परमानेंट कठोरता, यानी कि परमानेंट जो है इसका कठोरता है उसको दूर करने की विधियां। ठीक है, Permanent hardness का। तो इसमें पहला है सोडा विधि। और सोडा विधि में क्या होता है कि कठोर जल में सोडियम कार्बोनेट की उपयुक्त मात्रा मिला दी जाती है। जो भी हमारा कठोर जल है उसमें सोडियम कार्बोनेट की जो भी मात्रा होती है उसको हम लोग मिला देते हैं। ठीक है, कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट लवण सोडियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट बनकर अवक्षेपित हो जाता है। ठीक है, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप एग्जाम्पल लीजिए। ठीक है, क्या बोलता है कि कठोर जल में सोडियम कार्बोनेट की उपयुक्त मात्रा मिला दी जाती है। ठीक है, तो देखिए C A C L two इसमें मिला दिया सोडियम कार्बोनेट। ठीक है, तो ये क्या बना देगा, सी ए सी ओ थ्री यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट, यह अवक्षेपित हो जाएगा और ये एन ए सी एल हमारा बच जाएगा। ठीक इसी प्रकार M G S O four क्या बनाया, N A two C O three के साथ अभिक्रिया किया और बनाया M G S M G C O three plus two N A C L. तो वही बोल रहा है कि कठोर जल में सोडियम कार्बोनेट की उपयुक्त मात्रा मिला दी जाती है। कठोर जल में हम लोग सोडियम कार्बोनेट की मात्रा मिला दिए। ठीक है, तो कठोर जल कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड, जो हमारा ये कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड है, ठीक है, और सफेद लवण सोडियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके, सोडियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट बनकर अवक्षेपित हो जाता है। तो देखें कैल्शियम कार्बोनेट बन गया और ये अवक्षेपित हो गया, मैग्नीशियम कार्बोनेट बन गया, ये अवक्षेपित हो गया। ठीक है, तो वही बोलता है ये सोडा विधि। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। और जब इसमें से हमारा कैल्शियम निकल गया, मैग्नीशियम निकल गया, तो इसकी कठोरता दूर हो गई। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, अब देखिए क्या दे रहा है कि केलगान विधि। ठीक है, इसमें क्या होता है कि सोडियम हेक्सामेटाफॉस्फेट, ये इसका फॉर्मूला आता है इतना लंबा, N A two N A four P six O eighteen. ठीक है, ये क्या है, सोडियम हेक्सामेटाफॉस्फेट। ठीक है, को कठोर जल में मिलाकर मिला देने पर जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन जो होते हैं आयनों के साथ अभिक्रिया करते हैं, ठीक है, तथा कैल्शियम आयन और मैग्नीशियम आयन जटिल आयनन बनकर जल में ही रह जाते हैं, किंतु उनका प्रभाव समाप्त हो जाता है। मतलब रहेंगे जल में ही, लेकिन जो उसका प्रभाव होता है इफेक्ट करने की, वो इफेक्ट कर नहीं पाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या बोलता है कि सोडियम हेक्सामेटाफॉस्फेट को कठोर जल में जब हम लोग मिलाते हैं, ठीक है, तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के जो आयन होते हैं अभिक्रिया करेंगे और वो जटिल आयन बनकर जल में ही रह जाते हैं, किंतु अफेक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए आयनन विनिमय विधि, ठीक है, आयनन विनिमय विधि। तो इसमें क्या होता है कि इस विधि में कठोर जल में, इस विधि में जल में विद्यमान कैल्शियम आयन और मैग्नीशियम आयन, ठीक है, तो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों का जल में डाले गए जटिल यौगिक के आयनों के साथ विनिमय होता है, ठीक है। ये जटिल यौगिक आयन विनिमय विनिमयक कहलाते हैं। आयन विनिमयक के रूप में संश्लेषित सोडियम रेजिन, जिसको हम लोग आरएनए से डिनोट करते हैं, का इस्तेमाल किया जाता है। कठोर जल को मृदु जल में बदलने की यह आधुनिक विधि है, ठीक है। इसमें क्या होता है आयनन विनिमय, आयन विनिमय विधि में कि सबसे पहले इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों का जल में डाले गए जटिल यौगिक के साथ आयनों का विनिमय होता है, ठीक है। किसके संग होता है? आरएनए के साथ। R N A plus calcium two plus ये मिल गया, बन गया R two C A plus two N plus, ठीक। इसी प्रकार R N A plus M G two plus ये बनाया R two M G plus two N A plus, ठीक है। यही है हमारा आयनन विनिमय विधि, मतलब कि ये आयन का एक्सचेंज कर देता है। आर जो होता है ये सी से सी के साथ अटैच होता है और सोडियम बाहर निकल जाता है, मैग्नीशियम बाहर निकल जाता है, मैग्नीशियम के साथ अटैच होता है। जब मैग्नीशियम बाहर निकल गया तो बच गया इसमें सोडियम, सोडियम जो है हमारा जल के साथ रहता है, ठीक है। तो ये हमारा है आयनन विधि में विधि, और जब यह अशुद्धि निकल ही गया तो ये हो गया जल हमारा शुद्ध, ठीक है दोस्तों। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो जल के जो है कठोर अस्थाई और अस्थाई कठोरता इसकी कैसे दूर की जाए। तो दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी अन्य अपडेट आपको मिलता रहे और आप लोग स्टडी करते रहें। Thank you.